वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन पर जाके ऑल पे प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारी ओर से लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, मैं अमित और आपके हमारे चैनल Techno Panchal में फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक Gmail Account को हमेशा हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखते रहना। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल Techno Panchal को सब्सक्राइब करना, इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके, और साथ ही साथ में गाइस इस बेल आइकन पर जाके ऑल पर प्रेस करें, जिससे कि जब कभी मैं कोई टेक्निकल वीडियो बनाऊँ तो गाइस सबसे पहले आपको मेरा उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, तो देखिए गाइस जिस ईमेल आईडी को आपको डिलीट करना है, सबसे पहले तो गाइस आपको उसको लॉगिन करना होगा। तो मैं यहाँ पर एक डेमो ईमेल आईडी है मेरे पास, मैं उसको डिलीट करके आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक नया टैब ओपन कर लेना है, चाहे आप फ़ोन को यूज़ कर रहे हो चाहे आप मतलब डेस्कटॉप को यूज़ कर रहे हो। ओके, तो यहाँ पर आपको लिखना है जीमेल। जीमेल पे देखिए सबसे पहले गूगल में जीमेल लिखना है, उसके बाद जीमेल वाली जो साइट है वो ओपन हो जाएगी। ठीक है गाइस, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है। इसके बाद साइन इन पे क्लिक करते हैं। साइन इन पे क्लिक करने के बाद पे आपको यहाँ पे वो वाली ईमेल आईडी लिखनी है जिस ईमेल आईडी को आप हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं, परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर एक ईमेल आईडी है जिसको लिख रहा हूँ। ओके, मैंने ईमेल आईडी लिख दी है, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। इसके बाद में गाइस इसका पासवर्ड पूछ रहा है, मैं पासवर्ड लिखता हूँ उसका। पासवर्ड लिखने के बाद मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है। ओके, तो आप देख सकते हो गाइस ये जो ईमेल आईडी है यहाँ पे ओपन हो चुकी है। ये एक गाइस डेमो ईमेल आईडी है जो मैंने अभी कुछ देर पहले बनाई थी, तो मैं इसी को डिलीट करना आपको बता रहा हूँ। इसके बाद में गाइस आपको क्या करना है, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ओके, या राइट साइड में आपको जो आपका नाम होगा उसका इस तरीके से आइकन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आना है मैनेज योर Google Account, इस पर क्लिक करना है। Okay, manage your Google account पर क्लिक करने के बाद में गाइस यहाँ पर सबसे लेफ्ट साइड में आपको इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देंगे, home, personal information, data and privacy, security, people and sharing, payment and subscription. तो इसमें जो ये वाला है डेटा एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक करना है आपको। ओके, इस पर क्लिक करने के बाद में सबसे नीचे आना है आपको यहाँ पर जिसमें ये लिखा आ रहा होगा मोर ऑप्शन। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये मोर ऑप्शन वाला जो बटन है, ठीक है, इसमें आपको यहाँ पे ये इस तरीके से दिखाई देगा, make a plan for your digital legacy, और एक है डिलीट योर Google Account, और इसके सामने लिखा हुआ है delete your entire Google, delete your entire account and data. ठीक है, तो आपको इस वाले बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। ओके, इस बटन पे क्लिक करने के बाद में ये आपसे साइन इन पासवर्ड पूछेगा। ये सिर्फ गाइस इसलिए पूछ रहा है, ऐसा हो सकता है कि किसी दूसरे व्यक्ति के पास आपकी ईमेल आईडी का पासवर्ड हो और हो सकता है वो डिलीट करना चाह रहा हो, इसलिए ये कंफर्मेशन मांग रहा है आपसे कि आप ही डिलीट करना चाह रहे हो। तो दोबारा से आपको इसका जो अकाउंट का जीमेल, जो ये जीमेल आईडी है इसका पासवर्ड देना पड़ेगा यहाँ पे।
पासवर्ड डालने के बाद में गाइस नेक्स्ट पे क्लिक किया है मैंने, ओके। इसके बाद में देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है delete your Google account and download your data. अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो डिलीट करने से पहले तो इस पर क्लिक करके कर सकते हो। अब देखिए गाइस इसमें इन्होंने क्या लिखा है, please read this carefully, it is not the usual blah blah, ठीक है। तो you are trying to delete your Google account which provide access to the various Google services, you are no longer be able to use any of those services and your account and data will be lost. तो देखिए ये बोल रहे हैं कि भाई आपका जो Google account है, जो Gmail account है, इसके साथ में काफ़ी सारे जो Google account के प्रोडक्ट है वो सभी डिलीट हो जाएंगे, आपका जो एक्सेस है उन सभी में डिलीट हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, देखिए जैसे कि अगर मैं इस जीमेल आईडी को डिलीट कर दूंगा तो मैं इस जीमेल आईडी से कभी भी यूट्यूब चैनल नहीं बना पाऊंगा, ना कभी एंड्रॉयड में इसको मतलब जो प्ले स्टोर है उसमें इसको लॉगिन कर पाऊंगा, ना इस पर कोई कॉन्टैक्ट वगैरह अपलोड कर पाऊंगा, ना इसमें ड्राइव यूज कर पाऊंगा, ठीक है। इस लाइन का इनका कहने का मतलब ये है। और देखिए दूसरा ये है, you could also lose access to the services outside of the Google where you use this email ID. For example, if you use this email ID address as a recovery email for your bank account, you may have the difficult resetting your bank password, ठीक है। तो देखिए इनका कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपका कोई पर्सनल बैंक अकाउंट है जिसमें आपने इस वाली ईमेल आईडी को दे रखा है जिसको आप डिलीट करना चाह रहे हो, तो बैंक वाले तो गाइस आपको इसी मेल आईडी पर मेल भेजेंगे, ठीक है, जिसको आप डिलीट कर रहे हो। तो ये कंफर्म कर लीजिए कि आपने इस ईमेल आईडी पे कहाँ कहाँ से इसको रजिस्टर कर रखा है इस वाली को, ठीक है। मान लीजिए कि जैसे आपने फेसबुक पर इस ईमेल आईडी को रजिस्टर करके अपना फेसबुक अकाउंट बना रखा है और वो फेसबुक अकाउंट में कोई दिक्कत आ जाती है, ठीक है, और उस फेसबुक अकाउंट को रिकवर करने की कोशिश कर रहे हो, तो आपका जो रिकवरी कोड है वो इस जीमेल अकाउंट पे आएगा जिसको आप डिलीट करने की कोशिश कर रहे हो। तो पहले ये कंफर्म कर लेना कहीं ऐसा ना हो कि इस ये जो जीमेल आईडी आप डिलीट करने जा रहे हो उस पर कोई भी दूसरी सर्विस एक्टिवेटेड हो, ओके। इसके बाद में देखिए यहाँ पे लिखा रहा लिखा आ रहा है all the content will be deleted. अब कौन कौन सा कंटेंट है, यहाँ पर सिर्फ जीमेल है जिसमें तीन कन्वर्सेशन है। तो जीमेल अकाउंट में सिर्फ यहाँ पर तीन मेल आई हुई है, देखिए मैं दिखाता हूँ, ये तीन मेल आई हुई हैं, ये डिलीट हो जाएंगी। अगर मैंने यहाँ पे यूट्यूब वगैरह भी चैनल वगैरह बना रखा होता या फिर और भी ड्राइव वगैरह यूज़ कर रखी होती तो इस तरीके से पूरी लंबी लिस्ट आ जाती, ठीक है। अब देखिए इसके बाद में यहाँ पे बोल रहे हैं if you have any pending financial transaction you will be respond you will still be responsible for those charges. Yes, I acknowledge that I am res- still responsible for any charges incurred due to any pending financial transaction and I understand that under that under certain circumstances my earning won't be paid out. तो आपको इस वाले बटन पर क्लिक करना है और सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है yes I want to permanently delete this Google account and all its data, तो आपको इस वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इन दोनों बटन पर क्लिक करने के बाद में आपको डिलीट अकाउंट पे यहाँ पर क्लिक करना है, ओके। डिलीट अकाउंट पे जैसे ही आप गाइस क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए सबसे लास्ट में यहाँ पे लिखा आ जाता है Your Google account and its all data have been deleted. आपका Google Account और उसका जितना भी डेटा है वो सब डिलीट हो चुका है। If you accidentally deleted your Google account and you have a short amount of the time to try to recover it. अगर आपको लगता है कि बाई चांस आपने भावनाओं में बह गए थे आप, ठीक है, और आपने गलती से इसको डिलीट कर दिया है, तो अभी भी आप इस पर रिकवर योर अकाउंट पर क्लिक करके इसको रिकवर कर सकते हो, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये मैंने टैब ही बंद कर दिया और अब मैं इसको कैसे रिकवर करूँगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, दोबारा से जीमेल पे जाना है और तब इसको आप लॉगिन करने की कोशिश करोगे। जैसे यहाँ पर मैं, अ, डिलीट हो गया था अभी ये, ठीक है। अब मैं इसका ईमेल आईडी मैंने लिखी ये वाली जो अभी डिलीट किया है वही ईमेल आईडी है ये। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे मैंने क्लिक किया तो देखिए अब यहाँ पे लिखा है this account was recently deleted and may be recoverable, click next to attempt to restore your account. जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपका जो Gmail Account है वो हैंड टू हैंड ओपन हो जाएगा। लेकिन गाइस जो ये, अ, जैसे अगर आपने डिलीट कर दिया तो शायद ये 24 घंटे के लिए ही रहता है, या फिर इसका टाइम पीरियड मैंने देखा नहीं कितने टाइम के लिए ये सिर्फ हम इसको रिकवर कर सकते हैं। लेकिन मेरा मानना सिर्फ गाइस यही है कि अगर आप किसी चीज़ को डिलीट करने जा रहे हो तो पहले डिसीजन ले लें कि भाई आपको ये परमानेंटली डिलीट करना है या नहीं करना है। जैसे कि फेसबुक में ये होता है कि भाई आप फेसबुक अकाउंट डिलीट करते हो तो फेसबुक अकाउंट लगभग 30 दिन में डिलीट होता है, ठीक है। Google Account कितने दिन में डिलीट होता है उसके बारे में मैं बता दूंगा अगली वीडियो में, मैंने इसका देखा नहीं है क्योंकि यार कभी मेरे को ज़रूरत ही नहीं पड़ी Google Account को डिलीट करने की। आप ये कंफर्म कर लेना कहीं ऐसा ना हो कि आपके कोई बैंक के ट्रांजैक्शन वगैरह आते हों उस पर फेसबुक अकाउंट के रिकवरी वगैरह आते हों, या वो ईमेल आईडी आपका इंस्टाग्राम से अटैच हो या कुछ भी हो, ठीक है। किसी भी चीज़ को डिलीट करने से पहले यार सोच लेना, ठीक है। आज की वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। छोटी सी वीडियो थी, काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होता है भाई कैसे हम Gmail Account को डिलीट कर सकते हैं, ओके। अगर गाइस कोई दूसरी प्रॉब्लम है, आप मेरे से कुछ बात करना चाहते हो तो आप मेरे को इस वीडियो के नीचे मैंने अपने Instagram Account का पेज दे रखा है, फेसबुक का भी पेज का लिंक दे रखा है और अपना जो Telegram चैनल है उसका लिंक दे रखा है। तो आप इन तीनों पर जाके आप मेरे को फॉलो कर सकते हो, तीनों पे मैसेज डाल सकते हो। मैं यूजुअली यहाँ इनको चेकआउट करता रहता हूँ और लोगों से आपसे बात करता रहता हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है यार कमेंट में, मैं काफ़ी सारे लोगों की कमेंट नहीं पढ़ सकता हूँ, लेकिन अगर आप मेरे को डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो तो मैं उसको पढ़ के आपका रिप्लाई भी दे दूँगा। आज की वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ में। Thanks guys, love you and bye.